Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटे छोटे stories, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं, अपनी Vocabulary को improve करते हैं। साथ ही जो भी grammer दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि easy way में आपको explain कर सकूँ। तो यस, आज की जो स्टोरी है हमारी वो है Greedy farmer, और देखते हैं क्या है इसके अंदर। ग्रीडी मीन्स लालची, फार्मर मीन्स किसान, लालची किसान। स्टार्ट करते हैं। Once upon a time, a farmer had a goose that laid one golden egg every day. Once upon a time, एक बार की बात है या एक समय की बात है, इसका मीनिंग पूरे का यही होता है, ठीक है। A farmer had a goose, a farmer एक किसान, हैड मीन्स था, उसके पास था, अ गूज एक बत्तख या हंस, गूज को हम बत्तख या हंस दोनों बोलते हैं, ठीक है। अ गू, a farmer has a goose, एक फार्मर के पास, एक किसान के पास बत्तख थी। दैट लेड, जो अंडे देती थी, ले मीन्स होता है अंडे देना प्रेजेंट में, लेड यानी कि पास्ट में वो अंडे देती थी। वन गोल्डन एग, एक सुनहरा अंडा एवरी डे, एवरी डे यानी कि रोजाना। एक किसान के पास एक बत्तख थी जो रोजाना सोने के अंडे देती थी या सुनहरा अंडा देती थी, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। The egg provided enough money for the farmer and his wife to support their daily needs. The egg, जो अंडे थे, प्रोवाइड यानी कि प्रदान करते थे, इनफ मनी, इनफ मीन्स पर्याप्त, जो उनके लिए काफ़ी थी, मनी यानी कि पैसा या रुपया, इनफ मनी, इनफ रुपया उनको प्रदान करता था फॉर द किसान, किसान और उसकी हिज वाइफ, उसकी पत्नी के लिए, to support their daily needs. Support यानी कि सहारा देना, देयर मीन्स उनकी, डेली नीड्स यानी कि दैनिक ज़रूरत जो थी, उनकी दैनिक दैनिक ज़रूरत को सहारा देने के लिए अंडा उन्हें पर्याप्त पैसे प्रदान करता था। किसको? फार्मर और फार्मर की पत्नी को, किसान और किसान की पत्नी को, ठीक है। डेली नीड्स यानी कि डेली ज़रूरत का जो सामान होता है उन्हें, उसको हम डेली नीड्स बोलते हैं। जैसे हम अपने घर से जो भी सामान लेने के लिए जाते हैं ना, राशन का जो भी सामान लेने जाना है, उसको हम बोलते हैं ना डेली नीड्स। जैसे कि आपको साबुन, दाल, चावल, ये सब चीज़ें जो होती हैं, इनको डेली नीड्स बोलते हैं, जिनकी हमें डेली ज़रूरत पड़ती है। The farmer and his wife continue to be happy for a long time. The farmer जो किसान था, एंड हिज वाइफ और उसकी पत्नी, कंटिन्यूड यानी कि लगातार, to be happy, to be means होना, हैप्पी यानी कि खुश होना, ठीक है। टू बी हैप्पी लगातार खुश रहे, फॉर अ लॉन्ग टाइम लंबे समय तक, लॉन्ग मीन्स लंबे, टाइम मीन्स समय तक। किसान और उसकी पत्नी दोनों लगातार लंबे समय तक खुश हुए या खुश रहे, दोनों ही हम बोल सकते हैं, ठीक है। रहे इसलिए नहीं बोलेंगे और खुश हुए दोनों इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि हमारी स्टोरी पास्ट में चल रही है, ठीक है।
बट लेकिन वन डे एक दिन the farmer thought to himself one day यानी कि एक दिन द फार्मर जो किसान था थॉट मीन्स सोचा। थिंक प्रेजेंट में यूज़ करते हैं। थिंक की ही सेकेंड फॉर्म है, इसको हम पास्ट में यूज़ करते हैं। T H I N K think think means सोचना और ये थॉट इसको पास्ट में, यानी कि किसान ने पास्ट में सोचा या सोचा था, हम ऐसा भी बोल सकते हैं। टू हिमसेल्फ उसने अपने आप से सोचा why should we take just one egg a day why should why means क्यों शुड मीन्स चाहिए वी मीन्स हमें टेक मीन्स लेना जस्ट मीन्स केवल वन एग अ डे एक अंडा एक दिन में। हमें केवल एक अंडा एक दिन में क्यों लेना चाहिए? उसने ऐसा अपने मन में सोचा। Why can't we take them all at once and make a lot of money why can't why can't यानी कि क्यों नहीं? कांट मीन्स सकते हैं, ठीक है? कैन का यूज़ हम प्रेजेंट टेंस में करते हैं। तो उसने पास्ट में ये चीज़ अपने मन में वो सोच रहा है कि हम क्यों रोज़ाना एक ही अंडा लें, हम क्यों नहीं बहुत सारे अंडे एक ही दिन में ले सकते हैं। वाई कांट वी टेक हम ले सकते हैं। देम मीन्स उन्हें, यहाँ पर किसकी बात हो रही है? देम यानी कि अंडों की। ऑल मीन्स सभी एट वंस एट वंस यानी कि तुरंत, अभी ही हम सभी अंडे क्यों ना लें। एंड और make a lot of money make means होता है बनाना और साथ ही मेक मीन्स होता है कमाना मेक मीन्स होता है रखना, ठीक है? मैं आपको बहुत सारे वर्ड्स मेक के बता चुकी हूँ। लॉट ऑफ़ मनी यानी कि बहुत सारे पैसे क्यों नहीं बना सकते हैं? हम एक ही बार में सभी अंडे क्यों नहीं ले सकते हैं और बहुत से पैसे क्यों नहीं बना सकते हैं? ऐसा उसने अपने मन में सोचा। The farmer told to his wife his idea the farmer told यानी कि बताया पास्ट में यहाँ पर भी, क्योंकि प्रेजेंट में हम वर्ड यूज़ करते हैं बताने के लिए टेल आई टेल यू मैंने तुम्हें बताया है बट आई टोल्ड यू मैंने बताया था। So the farmer told his wife his idea उसने उसकी वाइफ को, उसकी पत्नी को उसका विचार जो था, जो आइडिया था, वो बताया। And she foolishly agreed and she और वह फुलिशली यानी कि मूर्खता से सहमत हो गई। अग्रीड यानी कि सहमत हो जाना, किसी की बात से रजामंदी देना कि मैं तुम्हारी बात से अग्रीड हूँ, मैं तुम्हारी बात को सही मानता हूँ तो वो उसकी बात से अग्री हो गई, सहमत हो गई। देन तब द नेक्स्ट डे अगले दिन देन तब द नेक्स्ट डे अगले दिन as the goose as means जैसे द गूज यानी कि बत्तख या हंस, मैंने आपको बताया ना कि बत्तख या हंस दोनों ही हम बोल सकते हैं। The goose laid its golden egg जैसे ही अगले दिन गूज ने अंडे दिए गोल्डन सोने के जो उसके अंडे थे वो दिए। The farmer was quick with a sharp knife. The farmer was quick. अब इस सेंटेंस को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। द फार्मर जो किसान था, वॉज मीन्स था, क्विक मीन्स जल्दी, जो किसान था वो बहुत जल्दी में था। With a sharp knife, with means साथ, अ शार्प नाइफ यानी कि एक तेज चाकू के साथ जल्दी में था। He killed the goose, he killed यानी कि उसने मार दिया। किल यानी कि मारना प्रेजेंट में, किल की ही सेकेंड यूज है, पास्ट में हम इसे सिंपली यूज करते हैं। ही किल्ड द गूज, उसने गूज को मार दिया यानी कि उसने बत्तख को मार दिया। And cut its stomach open, and cut और काट दिया, इट्स स्टमक उसका पेट, ओपन उसका पेट खोलकर काट दिया। In the hopes of finding all its golden egg. In the hopes यानी कि इस आशा में, होप मीन्स होता है आशा, कि मैं आशा करता हूँ आप ठीक होंगे, इसे कैसे कहते हैं I hope you are fine, इस तरीके से हम बोलते हैं सेम। उसी आशा में उसने क्या करा, ऑफ फाइंडिंग मतलब पाने की आशा में, ऑल मीन्स सभी, इट्स गोल्डन एग उसके सुनहरे अंडे पाने की आशा में उसने उसके पेट को काट कर खोल दिया। As he opened the stomach, as जैसे ही, ही मीन्स उसने, स्टम ओपनड यानी कि खोला, द स्टमक यानी कि पेट को खोला, जैसे ही उसने पेट को खोला, यहाँ पर ही का यूज़ हम सिर्फ वह के लिए नहीं करते, मैंने आपको बहुत बार बताया है, ये हम, अ, फीमे-, फीमेल्स के लिए, सॉरी मेल्स के लिए यूज़ करते हैं ही बताने के लिए और उसने बताने के लिए, ठीक है, उसने के लिए भी हम इसको यूज़ करते हैं ही का, सिर्फ वह बताने के लिए नहीं, उसने या उसके लिए भी यूज़ करते हैं, ठीक है। ही ओपनड जैसे ही उसने खोला, द स्टमक मीन्स पेट को जैसे ही उसने खोला, द ओनली थिंग केवल चीज़, ही फाउंड जो उसने पाई, वाज गट्स एंड ब्लड, वो हिम्मत और खून था। जो चीज़ उसने पाई वो केवल हिम्मत और खून था। अब यहाँ पर हिम्मत क्यों, कि उसने इतनी हिम्मत दिखाई कि वो उस बत्तख का पेट काट सके, तो उसने अपनी हिम्मत देखी कि मैंने इतनी हिम्मत की और मैंने सिर्फ खून ही खून पाया वहाँ पर। The farmer quickly realised his foolish mistake. The farmer quickly, जो फार्मर था उसको क्विकली जल्द ही रियलाइज्ड महसूस किया, उस फार्मर ने जल्द ही महसूस किया हिज फुलिश मिस्टेक, उसकी फुलिश यानी कि मूर्खता भरी गलती, मिस्टेक यानी कि गलती, उस फार्मर ने जल्द ही महसूस किया उसकी मूर्खता भरी, मूर्खता भरी गलती। And proceeded to cry. Proceed मतलब क्या होता है? प्रोसीड मतलब होता है किसी भी चीज़ की तरफ बढ़ना या प्रगति करना, ठीक है। बट जब यहाँ पर क्या हुआ, मैं आपको ये चीज़ हर बार बोलती हूँ कि हमें सेंटेंस को समझना भी होता है। प्रोसीडेड टू क्राई यानी कि वो रोने की ओर बढ़ा, बढ़ने लगा, यानी कि वो रोने को हुआ, वो रोने ही लगा। एंड प्रोसीडेड टू क्राई, और वो बढ़ा रोने की तरफ। रोने की तरफ कैसे? ऐसा नहीं कि मैं कहीं कुछ रो रहा है और मैं उसकी तरफ जा रही हूँ, नहीं, कि जैसे ही मेरे को एकदम से आंसू आने लगे तो मैं क्या हो रही हूँ कि मैं रोने को हो रही हूँ। ये चीज़ हम बोलते हैं ना कि अरे वो तो रोने को हो रही थी। तो proceeded cry over his lost resources. Proceeded over यानी कि वो रोने को बढ़ा, ओवर मतलब ऊपर, हिज लॉस्ट जो उसने खोया था, रिसोर्सेज यानी कि संसाधन, जो उसने अपना संसाधन को खोया था वो उसकी तरफ रोने को बढ़ा। सिंपली इस तरीके से हम समझेंगे। रिसोर्स यानी कि जो साधन होते हैं जिससे हम अपनी दिनचर्या वगैरह चला सकते हैं या जिससे भी हम काम करते हैं, जिससे हम कुछ संसाधन अपना बना सकते हैं, ठीक है, उसको हम रिसोर्स कहते हैं कि मैं इस चीज़ से कमाती हूँ तो ये मेरा रिसोर्स हो गया। As the days went on, as जैसे ही, द डेज दिन, वेंट ऑन यानी कि बीतते गए, वेंट मीन्स गए होता है, ऑन मीन्स जाना, वेंट ऑन का मतलब होता है बीतना, ठीक है। डेज वेंट ऑन जैसे ही दिन बीतते गए, the farmer and his wife became poorer and poorer. The farmer जो किसान था, एंड हिज वाइफ और उसकी पत्नी, बिकेम मीन्स हो गए या बन गए, बहुत बार मैंने आपको बताया, याद हो गया होगा। पुअरर एंड पुअरर, गरीब और गरीब हो गए या बन गए। How jinxed and how foolish they were. How jinxed मतलब होता है मनहूस, हम बोलते हैं ना अरे कितना मनहूस है वो, ऐसे ही। तो हाउ जिंक्स्ड कितने मनहूस, एंड और हाउ फुलिश कितने मूर्ख दे वर वे थे, ठीक है। हाउ फुल जिंक्स्ड यानी कि वो कितने मनहूस और कितने मूर्ख थे। वे, दे मीन्स वे, क्योंकि यहाँ पर दोनों की बात हो रही है, फार्मर और उसकी वाइफ की। दे वर वो थे, ठीक है। जब हम प्लूरल के बारे में बात करते हैं तो हम वर का यूज करते हैं। आई होप ये स्टोरी आपको पसंद आई होगी। पास्ट टेंस के अंदर है। पास्ट आई थिंक आपका ऑलमोस्ट क्लियर हो गया होगा, क्योंकि अभी कुछ दिनों से मैं आपके साथ में रेगुलर पास्ट टेंस की स्टोरीज ही शेयर कर रही हूँ, जिससे कि वो हंड्रेड परसेंट हमारे माइंड के अंदर बैठ जाए। और आई होप आपके माइंड में बैठ रहा होगा, आपको समझ में आया होगा। ये टॉपिक कैसा लगा, स्टोरी कैसी लगी, प्लीज़ मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। अब थ्री वर्ड्स हैं, इनसे सेंटेंस बनाने हैं और कमेंट बॉक्स में लिखना है। First one is hope. Hope means आशा, यानी कि मुझे होप है कि आपको ये पसंद आया होगा। आप इसी सेंटेंस को ट्रांसलेट करके लिखिएगा, ठीक है। सेकेंड है गट्स, मुझ में हिम्मत है, मैं जो चाहे वो कर सकती हूँ, ठीक है। तो मुझ में हिम्मत है, आई हैव गट्स। सिंपली इस तरीके से मैं बोल सकती हूँ कि मुझ में हिम्मत है, ठीक है, मैं कुछ भी कर सकती हूँ। एंड थर्ड है जिंक्स्ड। जिंक्स्ड यानी कि मनहूस, कोई भी व्यक्ति या कुछ चीज़ ऐसी होती है कि ये तो बड़ा मनहूस है, इस तरीके से बोलते हैं कुछ लोगों के लिए। अब टाइम है थ्री डिक्टेशन वर्ड्स का, बहुत सिंपल है, इनको भी आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है। First word is enough, second is thought and third is realised. First enough, Second thought and third realised. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक करने से और कमेंट करने से ही पता लगता है कि जो चीज़ मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ वो आपको पसंद आ रही है या नहीं आ रही है। Thank you so much for your time.